नमस्कार साथियों, आज हम बात कर लेते हैं अगर आप यूएई में जॉब कर रहे हैं। जी हाँ, मैं यूएई की ओनली फॉर बात करूंगा। अगर आप यूएई में जॉब कर रहे हैं, इसको बोलते हैं एक, मान लीजिए आप कहीं जॉब लगते हैं, स्टार्टिंग में हम बात करें तो आपने सुना होगा कि स्टार्टिंग में salary कम होती है। ये स्वाभाविक सी बात होती है, salary कम होती है, नो डाउट। Salary कम होने के पीछे एक ही रीज़न है, आप मान लीजिए दुबई में काम कर रहे हैं, आप फर्स्ट में आ रहे हैं, कंपनी में नए हैं, आपको नॉलेज नहीं है, आपको काम का नॉलेज है लेकिन वहाँ पे सिस्टम को मैनेज करने का नॉलेज नहीं, इसलिए कंपनी आपको हमेशा से salary कम देती है। और दुबई, आप दुबई में क्या भाई, इंडिया में भी देख सकते हैं, आप कहीं पर भी जॉब कर रहे हैं, गवर्नमेंट कर्मचारी को देख लीजिए आप, एग्जांपल के तौर पे जो आर्मी में जाते हैं, जो टीचर होते हैं, या फिर एक्स वाई जेड कोई भी जॉब में देख सकते हैं, स्टार्टिंग उनका टाइम होता है जैसे एक साल दो साल उनको salary कम मिलती है। जैसे वो प्रोबेशन पीरियड यानी उनका ट्रेनिंग पीरियड ख़त्म हो जाता है तो वो अपनी रियल स्थिति में आ जाते हैं। वो एक तरह से अपनी भाषा में बोले तो पक्की नौकरी, एक पक्की नौकरी समझ सकते हैं सब, वो एकदम फाइनल हंड्रेड परसेंट नौकरी हो जाती है। डॉक्यूमेंट आपका रिकॉर्ड ऑन रिकॉर्ड आप हो जाते हो, उसके बाद आप रेगुलर जॉब कर सकते हो और आपकी salary भी इंक्रीज हो जाती है। जैसे अभी आपको दस हज़ार दुबई इंडिया में मिल रहा है तो फिर आपकी salary जो और लोग हैं जो आपकी ट्रेनिंग के बराबर हैं उनके बराबर आपकी salary मिलनी स्टार्ट हो जाती है। फिर आपका धीरे धीरे प्रमोशन होता है तो salary उस तरीके से बढ़ती रहती है आपके एक्सपीरियंस के आधार पर। ये होता है एक ट्रेनिंग पीरियड, इसको बोल सकते हैं, प्रोबेशन पीरियड इसको आप बोल सकते हैं। इसके दौरान आपके क्या अधिकार हैं, आप कैसे क्या करते हैं तो आपका जॉब जा सकता है, आपको सेवा बोनस मिलेगा नहीं मिलेगा, salary मिलेगी नहीं मिलेगी, पूरी डिटेल से हम बात करेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें, फेसबुक पेज वाले पेज को फॉलो करके रखें ताकि आपको गल्फ कंट्री से रिलेटेड सही इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं। प्रोबेशन पीरियड यानी ट्रेनिंग पीरियड की मैं बता दूं, कम से कम तीन महीने से लेके हाईएस्ट छह महीने तक का ये दुबई में हो सकता है। दुबई में अगर आप कोई भी जॉब करते हो तो तीन महीने से लेके छह महीने तक आपको company training पीरियड में रख सकती है। उस दौरान कंपनी को देखना होता है आप किस तरह से काम कर रहे हैं, कितना काम कर रहे हैं, कंपनी के मुताबिक आप काम कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, आप बीच में कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं कर रहे हो, उस हिसाब से आपका वो एक ट्रेनिंग पीरियड होता है। उस ट्रेनिंग पीरियड में दो ऑप्शन होते हैं। कई बार कंपनी बीच में आपको निकाल सकती है कि भाई आप सही नहीं हो, आप जा सकते हो। कैसा आपने सुना आपने कि कंपनी ने जॉब लगे दो महीने बाद निकाल दिया, ये ट्रेनिंग पीरियड ही होता है। दूसरी बार आपने कई बार सुना होगा कि वो दो तीन महीने उसने जॉब किया, फिर उसने रिजाइन दे दिया, कंपनी छोड़ दी, तो ये रीजन हो सकते हैं। दोनों ही कंडीशन में आपके साथ क्या होगा, वे का जो लेबर लॉ उन्नीस सौ अस्सी में बना था, मैं बता दूं, अनुच्छेद सैंतीस के अनुसार छह महीने से ज्यादा आपका ट्रेनिंग पीरियड कोई भी कंपनी नहीं रख सकती। जी हाँ, कंपनी ज्यादातर इसलिए रख लेती है कि ट्रेनिंग पीरियड में काम आपसे ज्यादा करवाया जाता है, salary आपको कम दी जाती है, इसलिए कंपनी को ज्यादा बेनिफिट होता हो जाता है। छह महीने तक आपको ट्रेनिंग पीरियड में रखा जाता है तो कुछ कंडीशन में आपको सेवा लाभ में के भी आप हकदार होते हैं, salary भी पूरी के हकदार हो जाते हैं और बीमारी छुट्टी भत्ता भी इसमें शामिल हो जाता है। जी हाँ, और इसमें छः महीना लास्ट है ट्रेनिंग पीरियड, उसमें आपके आपके अंदर क्वालिटी है, कंपनी को लग जाता है कि बंदा सही है तो आपको महीन, दो महीना तीन महीने में ही ट्रेनिंग पीरियड ख़त्म करके आपको जॉब दे दिया जाता है अस्थायी तौर पे। अगर आप ट्रेनिंग के दौरान जॉब छोड़ देते हैं, आपकी मतलब जॉब ख़त्म हो जाती है या कंपनी आपको निकाल देती है, उस दौरान बता दूं 1980 लेबर लॉ एक्ट बना है, अनुच्छेद सैंतीस और अनुच्छेद 120 के अनुसार नियुक्ता को आपको सूचना देने की जरूरत नहीं होती है। जी हाँ, अगर आप ट्रेनिंग के दौरान जॉब छोड़ सकते हैं तो आपको सेवा, आपका जो अंत बोनस आपको बोल सकते हैं, ट्रेनिंग बोनस वगैरह वगैरह, वो आपको नहीं मिलेगा, उसके हकदार आप नहीं रहेंगे। अगर आप, आप मान लीजिए जॉब आप रेगुलर कर रहे हो, आपकी ट्रेनिंग पीरियड खत्म हो जाता है, फिर आप रेगुलर ड्यूटी में आ जाते हो, तो वो आपका जो छः महीने का, तीन महीने का, चार महीने का जो ट्रेनिंग प्रोग्राम आपका रहा, जो ट्रेनिंग टाइम रहा, वो आपका उसमें ऐड हो जाएगा। कौन से में? आपकी पूरी सैलरी में, आपका पूरा अंत बोनस सेवा जो आपका टाइम होता है उसमें भी वो ऑटोमेटिक ऐड हो जाएगा छः महीने। कई बार ऐसा सुना होगा कि कंपनी, अगर आप बीच में कंपनी से निकल रहे हो, ये में बहुत देखने को मिलता है कि बहुत सारे लोगों के वीज़ा लग जाते हैं पासपोर्ट में, एक तरह से सेम यही कंडीशन आ जाती है, वो वीज़ा लग गया, आप तो दो महीने तीन महीने बाद बोलोगे हमें तो इंडिया जाना है, हमें तो घर जाना, हमारे ये काम हो गया, वो काम हो गया, तो कंपनी आपसे मुआवजा मांगती है। आपने देखा होगा तीन हज़ार दराम, चार हज़ार, पाँच हज़ार दराम ऐसा मांगती है। बिल्कुल वो सही बात है, क्योंकि कंपनी का खर्चा हुआ है वो आपको टाइम से पहले निकलने पे आपको चुकाना पड़ सकता है। लेकिन हाँ, वो आपका मुआवजा कंपनी आपसे लेती है तो वो डेढ़ महीने से सैलरी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। यानी समझ रहे हो, जैसे डेढ़ महीने में आपको मिले तीन हज़ार तो पंद्रह सौ तक का वो आपसे जुर्माना ले सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं ले सकते। ये चीज़ें आपको हमेशा ध्यान रखनी चाहिए कि भाई प्रोबेशन पीरियड यानी ट्रेनिंग के दौरान अगर आप इस तरह से कुछ करोगे तो आपका नुकसान भी है, आपका ज़्यादा नुकसान है, कंपनी का इतना नुकसान नहीं है जितना आपका नुकसान है। तो ट्रेनिंग पीरियड पूरा करें, ट्रेनिंग के बाद थोड़ा टाइम बिताने के बाद आप कंपनी से छुट्टी मांग सकते हैं या आप जा सकते हैं, तो आपका पैसा आपको मतलब नुकसान नहीं होगा, बेनिफिट ही होगा आपको। एक तरह से आपको सैलरी पूरी मिल जाएगी, प्लस आपका आपको जुर्माना नहीं देना पड़ेगा, जो कंपनी का नुकसान हुआ वो कंपनी को भुगतना पड़ेगा। जी हाँ, इसमें प्रोबेशन यानी ट्रेनिंग के दौरान आप कानून का अनुच्छेद 121, जी हाँ साथियों, इसके तहत आपको कर्मचारी को नोटिस देने की जरूरत नहीं होती। ट्रेनिंग के दौरान आप बिना कुछ बोले भी कंपनी को जॉब छोड़ सकते हैं। बस ये जानकारी देनी थी साथियों। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छी जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत।